नवरात्रि व्रत ख़त्म हो गया है तो हैवी खाना खाते खाते अब लग रहा है कि कुछ सिंपल सा आज बनाया जाए। तो आज हस्बैंड ने कहा कि लंच में सिर्फ़ दाल चावल और सब्ज़ी ही बनाकर हमें देना। तो आज मैंने सिर्फ़ दाल चावल और सब्ज़ी ही बनाई है, साथ में मैंने चटनी बना दी है। तो दाल चावल बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप लिया है मैंने अरहर की दाल। तो अरहर की दाल और आप आज चाहें तो इसमें थोड़ा सा मूंग की दाल भी आधा ले सकते हैं, दोनों आधा आधा। तो ये आपकी पसंद के ऊपर है। तो अरहर की दाल को धुल लेने के बाद इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने हींग डाला है, वो खड़ा वाला हींग है। तो इसका फ्लेवर बहुत ही स्ट्रांग होता है और बहुत ही अच्छा आता है। तो ये मैंने थोड़ा सा डाल दिया है और आधा चम्मच तेल डाल देंगे और इसका ढक्कन लगाकर गैस पर रख देंगे और इसे तीन से चार सीटी आने तक पका लेंगे। तो गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया है मैंने। अब यहाँ पर लिया है मैंने 200 ग्राम पालक। तो पालक के पत्तों को तोड़ लेंगे और इसे अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे और इसे भी तीन चार बार पानी से अच्छी तरह से धुल कर रख लेंगे। जब तक दाल पक रही है तब तक और तैयारी कर लेते हैं। तो दो हरी मिर्च काट लिया मैंने और तीन चार करी लहसुन का बारीक काट लेंगे, एक इंच टुकड़ा अदरक का बारीक काट लेंगे, एक मीडियम साइज़ का प्याज और दो मीडियम साइज़ के टमाटर को रफली काट लेंगे। तो अब एक कढ़ाई में क्या करेंगे कि सरसों का तेल लेंगे दो से तीन चम्मच, इसमें कुछ खड़े मसाले डाल देंगे, जीरा एक इंच टुकड़ा दालचीनी का, एक बड़ी इलायची, एक तेज़पत्ता और साथ में डाल देंगे अदरक, हरी मिर्च और लहसुन को जो बारीक काट कर रखा था। सभी चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक भून लेंगे और जब ये थोड़ा भून जाए तो इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। तो दाल भी पक चुकी है और इसका प्रेशर अब मैं साइड में रख दी हूँ, रिलीज़ हो रहा है। तो जब तक प्याज भून रहा है और इधर पालक भी काट लेंगे। तो ये जो दाल बन रही है बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है और साथ ही ये बच्चे भी बहुत मन से खाते हैं और पालक की वजह से ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी हो जाती है। तो प्याज भी भून चुका है, आप देख सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा इसे प्याज मतलब प्याज को पकाना नहीं है, बस हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए इतना ही पकाना। अब इसमें बेसिक मसाले डाल दिया है मैंने, हल्दी पाउडर डाला है, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, जीरा पाउडर डाला है और धनिया पाउडर डाल दिया है यहाँ पर। तो गरम मसाला मैं नहीं डाल रही हूँ और थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च मैंने कलर के लिए डाल दिया है, जिससे दाल में बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा। थोड़ा पानी मैंने डाला है जिससे कि मसाले जले नहीं और अच्छी तरह से दो मिनट तक मैंने भून लिया है। जब सारी चीज़ें भून जाए तो इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर जो मैंने दो रखा था उसे भी डाल देंगे और इसमें हल्का सा नमक डाल दिया है मैंने, जिससे कि टमाटर जल्दी गल जाए। तो दाल में नमक पहले से तो था ही, इसलिए ध्यान से नमक डालिएगा। और ये देखिए दाल भी कितनी अच्छी तरह से गल चुकी है और इसका कलर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी दाल बनकर तैयार होती है। तो ये देख सकते हैं टमाटर भी अब अच्छी तरह से पक चुका है।
तो टमाटर बिल्कुल गल जाना चाहिए। जब टमाटर गल जाए तो इसमें डाल देंगे कटा हुआ पालक। तो पालक के साथ सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। पालक थोड़ा पानी छोड़ता है तो इसे पाँच से छः मिनट लगेगा अच्छी तरह से गलने में। तो सारे मसाले, टमाटर, प्याज, पालक जब अच्छी तरह से पक जाएँ तो इसमें पकी हुई जो दाल मैंने कुकर में रखी है उसे डाल देंगे। तो ये थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो कुकर में जो दाल लगा है उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला और गर्म पानी मैंने डाला है गुनगुना, तो उसे डालकर दाल में मैंने डाल दिया है। तो दाल का जो पतलापन है या गाढ़ापन है ये अपने मतलब टेस्ट के अपने आपके यहाँ जैसे खाया जाता है उस हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो हमारे यहाँ मतलब मीडियम ही खाया जाता है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए ना पतला होना चाहिए, क्योंकि ये ठंडा होगा तो और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा।
अब इसे
ढककर तीन चार मिनट के लिए धीमी आंच पे पकने देंगे। तब तक इसके लिए तड़का तैयार कर लेते हैं। तो दो चम्मच सरसों का तेल लेंगे, लहसुन कटा हुआ डाल देंगे, एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे और दो सूखी लाल मिर्च खड़ी डाल देंगे। थोड़ा सा हींग डालकर अच्छी तरह से पका लेंगे और जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसमें कश्मीरी लाल मिर्च थोड़ा सा डालेंगे, जिससे कि तड़का देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। तो इधर आप दाल भी देख सकते हैं कि अच्छी तरह से पक चुका है। तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। साथ में चटनी भी पीस लेंगे। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा धनिया लिया है, दो तीन कली लहसुन की, एक छोटा टुकड़ा अदरक का, एक बहुत ही छोटा साइज़ का मैंने लिया टमाटर, दो तीन हरी मिर्च मैंने ले ली है और थोड़ा सा नमक डाल दिया है, आधा चम्मच जीरा डाला है और एक से दो चम्मच यहाँ मैंने दही डाल दिया है। और इसमें पानी नहीं डालेंगे और इसे अच्छी तरह से पीस लेंगे। तो ये देखिए चटनी बिल्कुल रेडी हो चुका है और बहुत ही अच्छा इसका ग्रीन कलर आया है। और ये टमाटर की चटनी मतलब धनिया और टमाटर की चटनी बहुत ही अच्छी लगती है दाल चावल के साथ। तो चटनी भी तैयार है, दाल भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। यहाँ मैंने कुकर को साफ़ करके चावल चढ़ा दिया है। तो जब तक चावल बन रहा है तो सब्ज़ी की तैयारी कर लेते हैं।
तो यहाँ
हाँ, मैं शिमला मिर्च आलू टमाटर की सब्ज़ी बना रही हूँ। सिंपल सी भुजिया सब्ज़ी है ये। तो आलू को छील कर धुल लिया है, शिमला मिर्च को धुल कर काट लिया है, दो हरी मिर्च मैंने लिया है, सारी चीज़ों को काट लिया है मैंने। अब आइए इसको बनाते हैं। तो गैस पर मैंने कढ़ाई रख दिया है और दो चम्मच सरसों का तेल लिया मैंने, एक छोटा चम्मच जीरा डाल दिया है। और जीरा जब अच्छी तरह से चटक जाए तो इसमें जो एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज था उसको डाल देंगे, हरी मिर्च को डाल देंगे और हल्का से इसे भून लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना, बस बहुत एक मिनट तक इसे भून लेंगे, क्योंकि अभी आलू भी डालेंगे तो प्याज साथ में भून जाएगा आलू के। तो आलू मैंने यहाँ पहले डाला है, शिमला मिर्च को बाद में डालेंगे। तो आलू डालकर गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। इसे ढक दिया है मैंने और इसे बीच बीच में चलाते हुए तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। तो जब आलू थोड़ा सा पक जाए तो इसमें शिमला मिर्च को भी डाल देंगे। तो शिमला मिर्च को डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
तो ये आलू टमाटर शिमला मिर्च की सिंपल सी सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप इसे पूरी पराठे, दाल चावल किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है ये। तो ये शिमला मिर्च भी थोड़ा भून चुका है। अब इसमें थोड़ा सा मैं मसाला डाल रही हूँ, थोड़ा सा हल्दी पाउडर मैंने डाला है, स्वाद के अनुसार नमक और किचन किंग मसाला मैंने आधा चम्मच डाला है। और कोई भी मसाला मैं यहाँ ऐड नहीं कर रही हूँ। और ये भुजिया सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होती है। शिमला मिर्च और आलू को भी अच्छी तरह से धीमी आंच पे मतलब लो टू मीडियम फ्लेम पे भुनेंगे और ढककर एक दो मिनट पर चलाते हुए इसे तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। तो जब ये थोड़ा पक जाए तो इसमें डाल देंगे जो टमाटर मैंने काट कर रखा था उसे। तो ये देखिए, बिल्कुल ग्रीन कलर है और रेड कलर टमाटर का, वाइट कलर आलू का, ये सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा देखने में अच्छी लगती है। तो सारी चीज़ों को फिर दो मिनट तक ढककर पका लेंगे धीमी आंच पे। टमाटर भी अच्छी तरह से अब देख सकते हैं आप गल चुका है, आलू भी अच्छी तरह से पक चुका है। तो ये सब्ज़ी बिल्कुल अब रेडी हो चुकी है। अब इसमें डाल देंगे ऊपर से फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया। तो ये देख सकते हैं आपकी आलू टमाटर शिमला मिर्च की चटपटी सी सूखी सब्ज़ी बनकर तैयार है। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और धनिया को अच्छी तरह से सब्ज़ी के साथ मिला देंगे। इधर चावल भी अच्छी तरह से बन चुका है। तो ढक्कन हटाकर देखते हैं। ये देखिए, चावल बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो दाल, चावल, सब्ज़ी, चटनी सब तैयार है। अब आइए lunch box में इसे पैक कर देते हैं। तो ये एक टिफ़िन में मैंने चावल अच्छी तरह से दबा कर भर दिया है, दाल कर रख दिया है। आप देख सकते हैं दाल में कितना बढ़िया कलर आया है और बहुत ही चटपटी सी ये दाल बनकर तैयार हुई है। और यहाँ मैंने सब्ज़ी भी रख दिया है। तो यहाँ छोटी सी कटोरी मैं सब्ज़ी के बीच में रख देती हूँ, जिसमें मैं चटनी रखती हूँ, अक्सर ऐसा ही करती हूँ। तो ये देखिए, इस तरह से छोटी कटोरी मैंने रख दी है और इसमें डाल देंगे चटनी। तो आज मैं सलाद या पापड़ वगैरह कुछ भी नहीं रख रही हूँ, सिंपल सा खाना मैंने बनाया है।
तो
lunch box बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब इसे मैं पैक कर दूँगी। तो आपको कैसा लगा आज की मेरी रेसिपी, पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और मेरा वीडियो कहाँ से आप देख रहे हैं हमें ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। Take care and bye.